बना हुआ है लेकिन सुछारूर रूप से पंचाईत भण में काम नहीं होता है मैं अगर जुतूँदूंगा तो उसको सुचारूर रूप से मैं अपने अपिस को बना कर और तमाम जनतार जनारतन के असिरवाद से उस अपिस में बैट कर और मेरी पतनी बैट कर उसमें काम करेंगे और जो है 24 घंटा में 6 घंटा हम पंचाईत भौन में जरूर अपना टाइम देंगे और मेरी पतनी देगी आप जाकर मेरे पंचायत में आप जानता से पूछिए सब हरवाड में आप जाकर पूछिए जो काम अभी 5 साल में मुकिया नहीं की एह हag जो भी गरीब हो उंहें सहायता किये ह만े साथ तरह हता है लेकिन फिर्भी हम अपने हम अकुद से नहीं लड़ रहे हैं हमारी आता हम को लड़ रही है जै नमस्कार पनाम आप लोग देखने हैं टीए सेफ न्यूज और मैं अभी ध्रमबारी पंचायत में हूँ एक ऐसा उमिद्वार जो की देवेदारी पेस कर रहे हैं इसके पाले भी ये मुकिया का चुनाव लड़े हुए थे और मात्र दो सो वोट से हार गए थे और इनके भी बहुत जड़ा है में बहुत देखने को मिला आलंकि मुझे टाइम नहीं था लेकिन दुसरी नीज पर मैंने देखा कि बहुत ज़़ा यह जद्या बीर देखने को हाँ पर मिला काफी आये हुए हुए भी थे तो और मैं की सबनम परवीन पती बावर अली हमसाथ सबसे पहले हम धरंबारी पंचायत के तमाम जंता को स्वागत करता हूं सबको मैं धरंबारी पूरे पंचायत को सबसे पहला सवाल आपके पास सर बाबार अले जी किसी चीज की कमी नहीं है फिर भी इसके पहले भी आप चुनाव मैदान में उतरे थे और मात्रा कुछ भोटों से आप आपकी हार हुई थी और अभी उतर गए हैं चेत्र में की रीजन क्या है सर में बहुत सारे लोग खड़े हैं और आप भी उतर गए हैं क्योंकि देखिए सबसे पहले तो मैं अगर बताना चाहता हूं कि हमारे पंचाइद का मैं खुद खारा नहीं हूं ना मेरी पत्नी खारा है यहां के धरमबारी पंचाइद के तमाम जानता जनार्दन मुझे और मेरी पत्नी को मुखिया परत्यासी बनाकर सबनम परिविन को खारा किया है मुझे पंचाइद के तमाम लोगों का उमीध है कि बाबर जी का पत्नी सवनम परिविन अगर मुखिया होगी तो पंचाइद का विकास होगा चूके मैं राजनीत क्षानवे से कर रहा हूं और 96 से मैं जानता से जुरा हुआ हूँ और जानता मुझे पूरा विश्वास किया है कि इसके पहले वाले चुनाव में कुछ कारण से मैं चुनाव हार गया लेकिन इस बार जानता ही ने मुझे को खारा किया कि नहीं आप खारा हो ये हमको तमाम लोगों को आप पर विश्व आप जितिएगा तो हम तमाब लोगों को विश्काग किजिएगा लिए से इंदर आवास होगया है आप पता कर सकते हैं घूनकर गाउँ में जहां-जहां दलित बस्ती है हरजन का बस्ती है और भी बस्ति है कि इंदरावास कहीं किसी गरीब को मिला ही नहीं है इंदरावास गरीब को मिलना चाहिए तो छक वाले एक ताले वाले को दो ताले करने के लिए इंदरावास मिला है और बाद दो हजार एक दो हजार दो और दो इदर 2018 में जो बाढ़ हुआ उसमें 75 परसेंट गरीब जनता को 6000 रुपे जो सरकार देती है वह आज तक किसी को नहीं मिला है वह भी बरे लोगों के घर में छेख छेख 6,000 और शीए 8,000 रुपे आया है गरीब को नहीं मिला है सात्यावाम धनी को मिला है देखिए आप बता रहे हैं कि जनता ने आपको ख़ड़ा किया है और आपके पत्नी को भी ख़ड़ा किया है मतलब परत्यासी तो ही है लेकिन आप अगर बाते बूर रहे हैं ठी बढ़ता है लेकिन विकास ना कहिए कि देखने को नहीं मिलता है बहुत कम पैसका वें लेकिन आप जित्टकर को मेरी पतनी है कदोनों आदमें मेलकर हम जो सरकार का रासी आएगा उसको धृपयोग हम लोग नहीं करेंगे उस रासी को हम जमीन तक हम लों उतारेंगे, जो भी योजना सरकार के होगा, सरकार के देशा अनुसार जो योजना आएगा, उसमें हम दोनों आदनी खारा उतरेंगे, जैसे इंदरावास हो गया, जितना इंदरावास हो गया, हर गरीब तक पहूँचेगा, सोलर लाइट हो गया हर पोल तक पहुंचेगा आपका जो है लेटिंग का पैसा अभी तेक नहीं है अगर सरकार फिर दुबारा उस पैसा को देता है तो जितना गरीब बस्ती है सबको लेटिंग का पैसा मैं दिलाने के काम करूँगा और जहां तक हमारे पंचायत में पंचाय पंचायत भौन में जरूर अपना टाइम देंगे और मेरी पतनी देगी और अगर यह वायादे कर रहे हैं और आपने बाखुवी नहीं निवाया तो इसी चैनल में सर आप से पूछा जाएगा अप पूछ सकते हैं मैं देखिए मेरा काम करने का मैं पूराने राजनितिक अलग स्टाइल अलग बात अलग विचार होता है मैं गरीब के जनता से मैं जुरा हुआ हूँ मैं स्वर्गिये देवदत राय के साथ में चुको देवदत राय जमीनी नेता थे मैं उनके साथ में जुरा था और गरीब के बात को सुनते थे तो मैं उनके साथ में काम किया जो बलोक में बैट कर काम करता है कुए मुख्या बंता हूं तो ऐन केessen ह Major परिफान में और जनता हमारी बलोक में जाने के काम नहीं करेगी अपने पारपन स वक्तुष्या करेगी में सबसे पहले मैं आपके चैनल को स्वागत करती हूं और आपके चैनल के माधियम से मैं अपने धर्मबारी पंचायद के सारी जानता को स्वागत करती हूं यहां कि इतने सारे वाएदे कर रहे हैं वैसे तो आप मुख्या हैं और प्रत्यासी हैं मुख्या के लेकिन इतने सब्सक्राइब निभाएंगे अगए और नहीं निभाएगा तो इसी चैनल में जी बेलकुल आप पूछ सकते हैं आप जानता से पूछेंए सब घर वाड में पूछे जो काम अभी पांच साल में मुख्या नहीं किये हैं वह हम लोग किये हैं जो भी गरीब हो उसको हम लोग सहायता किये हैं और हम अपने हम अखुद से नहीं लग रहे हैं हमारी जनता हमको लड़ा रही है एक सवाल हम आप से पूछेंगे मुझे मन में गुजरा है आप एक परत्यासी हैं और परत्यासी में महिला हैं और महिला लोग बहुत कुछ सोचती हैं मन में बाते चलता है कि मैं जित जाती हूं तो मैं महिलाओं के लिए करूँगी बहुत सारा बात आता है तो आप अगर जि उनको सिखाने का मैं काम करूंगे जो भी होगा सुविदा उनके लिए मैं सब काम करूंगे लाश्ट मैडम ध्रम बारी पंचायत के जानता से मैं यह अपील करती हूं कि आप लोग हमें वोड देकर भारी से भारी मतों से जीता हैं और हमको मुखिया पद पेलाएं वाम जो भ हमकर चैनल से सब्किस को में नमसकार करता हूं हभी भाईयव और में धनवारी छेत्र जितने भी लोग वासिये वह सब किसी को नमसकार और हम आप जा करोवे कर सकते हैं पूरे च्शेत्र में और जाकर से इंस नों कि हर जेगे पहचाने सब कोई जानता है भगवान के दिया हो इंके पास कुछी के कमी नहीं है सब कुछ है और हेल्फ जैसे किसी को होस्पिटल जाना साधी बिया किसी को दुख बिमारी हर चीज में हेल्फ करते हैं यह पूरा धनबारी का लोग किया पूरा मतलब जीला के लो लोग ने जितनी भी जानता यहां का है इनको खुद खड़ा किये हैं कि आप लेक्शन लड़िए और आप जीतिये गया तो कुछ काम करेंगे ठीक है और में बार्स जाकर सर्वे कीजिए आपको खुद मालूम चल जाएगा ठीक हालां कि मैं बता दूं मेरा नियूज का भी मूख्या जी रहे हैं पांद साल तो यह जो धरामबादी पंचाहत में काम हुआ है कुछ जो मुह देखके काम हुआ है ज्याहत तो बड़े तो देखे की दो-तीन जगा इसा है जहां पर आज भी कुए से पानी नीकाल के लोग पीता है ध्यूज को पूल पे लाइट भी नह में भी ऐसा है कि जहां पर लाइट नहीं आ रहा था लाइट छे साल आने के बाद भी लाइट नहीं था वहां पर भी बाबर ली ही जा करके लाइट लाए हैं